नमस्कार। आज हम Rumer Godden के निबंध Children at Play को हिंदी में पढ़ेंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं। Half of Harriet wanted to stay as a child. Harriet का आधा भाग यानी आधा मन, हाफ ऑफ हैरियट, आधी हैरियट, आधी हैरियट का मतलब हैरियट का आधा मन, वांटेड चाहता था, to stay as a child, बच्चे ही बने रहना, हमेशा के लिए बच्चा बना रहना चाहता था। Half wanted to be a grown up, जबकि उसका आधा मन चाहता था कि वो बड़ी हो जाए। She often asked, वो अक्सर पूछती थी, what shall I do when I am, मैं क्या करूँगी जब मैं हो जाऊँगी, अर्थात जब मैं बड़ी हो जाऊँगी तब मैं क्या करूँगी। What will it be like, ये कैसा होगा, यानी कि बड़ा होना कैसा होगा। She often asked the others, वो अक्सर दूसरों से पूछती थी, what shall you be, तुम क्या बनोगे, when you are grown up, जब तुम बड़े हो जाओगे। अक्सर आपने देखा होगा बच्चे ये सवाल पूछते हैं कि भाई बड़े होकर क्या बनोगे। It was always Harriet, ये हमेशा हैरियट ही होती थी, who started these discussions, जो इस विचार विमर्श को प्रारंभ करती थी, जो इस बहस को प्रारंभ करती थी कि तुम क्या बनोगे। No one else really liked them except Victoria, यानी एक्सेप्ट विक्टोरिया, विक्टोरिया के सिवाय और कोई इन डिस्कशंस को, इन विचार विमर्श को पसंद नहीं करता था। और Victoria who was too young to know what she was, और विक्टोरिया जो इतनी छोटी थी कि वो जान ही नहीं सकती थी कि वो क्या थी। इवन now, वो अभी भी, अभी भी इतनी छोटी है कि वो जान ही नहीं सकती कि वो क्या है। तो बाकी लोगों को तो उसके ये डिस्कशंस पसंद नहीं थे हैरियट के सिवाय विक्टोरिया को छोड़कर। और विक्टोरिया की पसंद नापसंद का तो सवाल ही नहीं उठता, क्योंकि वो इतनी छोटी थी कि वो जानती ही नहीं थी वो क्या है।
I shall be a cross red nurse when I grow up. मैं क्रॉस रेड नर्स बनूँगी जब मैं बड़ी हो जाऊँगी, सेड विक्टोरिया। विक्टोरिया ने कहा। She means a Red Cross nurse, said Nan. उसका मतलब है वो रेड क्रॉस नर्स बनेगी, नान ने कहा। रेड क्रॉस आप जानते ही होंगे, एक संगठन है, एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि घायलों की, बीमारों की मदद करता है, विशेष रूप से घायलों की, जो युद्ध में घायल हो जाते हैं सैनिक, बिना ये देखे कि कोई सैनिक किस देश का है, उनकी मदद करता है रेड क्रॉस सोसाइटी। तो मैं रेड क्रॉस की नर्स बनूँगी। What shall I be, मैं क्या बनूँगी, थॉट हैरियट। हैरियट ने सोचा। फैसिनेटेड, फैसिनेटेड मंत्रमुग्ध होकर, कल्पनाओं में खोकर। There seemed to her, उसको दिखाई देती थी, to be infinite possibilities. Infinite असीमित, पॉसिबिलिटीज संभावनाएँ, उसको भविष्य की असीमित संभावनाएँ दिखाई देती थीं। I might be a nun, मैं एक नन बन सकती हूँ, she said, उसने कहा। और अ मिशनरी, या फिर एक मिशनरी बन सकती हूँ। मिशनरी जो धर्म का प्रचार करने के लिए जाते हैं, ईसाई धर्म का प्रचार करने वालों को मिशनरी बोला जाता है। और नन जो धर्म के प्रति समर्पित महिलाएँ होती हैं वो नन कहलाती हैं। परहैप्स, शायद, then I could help people, तब शायद मैं लोगों की मदद कर सकूँ। और अ डॉक्टर, या फिर मैं एक डॉक्टर बनूँगी। It would be wonderful to be a doctor, doctor बनना तो बड़ा ही आश्चर्यजनक होगा। टू सेव पीपल्स लाइव्स, लोगों की जिंदगी बचाना। And give your own life up, और अपना जीवन उनके लिए बलिदान कर देना, उन पर कुर्बान कर देना। The vista was exciting. Vista ये जो दृश्य था, भविष्य का दृश्य, वो बड़ा एक्साइटिंग था, वो बड़ा उत्तेजित, उत्तेजक था, उत्साह से भरा हुआ था। वंडरफुल, बड़ा आश्चर्यजनक, सेड हैरियट। हैरियट ने कहा। Wouldn't you like that Bee, Bee क्या तुम्हें ये पसंद नहीं आएगा?
नो सैड बी, नहीं, बी ने कहा। ये बच्चे हैं, हैरियट भी बच्ची है, बी भी बच्ची है, तो आपस में डिस्कशन कर रहे हैं और वो बी से पूछ रही है कि क्या तुम्हें ये पसंद नहीं आएगा? तो बी कहती है नो, नहीं। I want my life for myself, मैं तो अपना जीवन अपने लिए चाहती हूँ। Harriet was too truthful to deny that she did too. Harriet was too truthful, Harriet इतनी ज़्यादा सच्ची थी टू डिनाई कि वो इस बात से इनकार नहीं कर सकती थी। किस बात से? That she did to, कि वो भी ऐसा चाहती थी। कैसा? अपना जीवन अपने लिए। जो बी ने कहा I want my life to myself, मैं अपना जीवन अपने लिए चाहती हूँ, तो ऐसा तो हैरियट भी चाहती थी। And she tore herself away from the thought of being a doctor, और उसने अपने आप को अलग कर लिया। टोर हर सेल्फ अवे मीन्स अपने आप को दूर कर लिया, अपने आप को अलग कर लिया from the thought of being a doctor, एक डॉक्टर बनने के विचार से अपने को दूर कर लिया। So many grown up people, इतने सारे बड़े लोग, वयस्क लोग, seem to be nothing very much, हम देखते हैं कि वो ज़्यादा कुछ नहीं होते। She said, उसने कहा, हैरियट ने कहा कि इतने सारे हम बड़े लोगों को देखते हैं जो ना डॉक्टर हैं, ना इंजीनियर हैं, ना किसी पद पे हैं। She said she was thinking of the people she knew of, वो उन लोगों के बारे में सोच रही थी जिनको वो जानती थी। Nan and father and mother and doctor Paget and captain John, इन लोगों को वो जानती थी, उसके घर में थे, आते जाते रहते थे। नान ये तो घर में ही है बच्चा, फादर उसके पिता, मदर माँ, डॉक्टर पेजेट, कैप्टन जॉन, ये आते रहते थे घर पे। They are nothing important, वो सभी लोग कोई बहुत महत्वपूर्ण लोग तो हैं नहीं। थॉट हैरियट, हैरियट ने सोचा, वंडरिंग सोचते हुए, आश्चर्य करते हुए, वाई क्यों? They did not seem to mind, और उन्हें इस बात का कोई बुरा भी नहीं लगता है कि वो कोई इम्पोर्टेंट नहीं है। But I want to be important, लेकिन मैं तो इम्पोर्टेंट बनना चाहती हूँ, मैं तो महत्वपूर्ण बनना चाहती हूँ। I will be, मैं बनूंगी। Perhaps I shall be a great dancer, शायद मैं एक महान नर्तकी बनूंगी।
She said aloud, उसने जोर से कहा। और अ पॉलिटिशियन, या फिर एक राजनेता बनूंगी, एंड मेक स्पीचेस, और भाषण दिया करूंगी। I thought you were going to be a poet, मुझे लगा कि तुम एक कवि बनने वाली थी। सैड बी, बी ने कहा। वेल ठीक है, I am a poet, हाँ हाँ ठीक है मैं कवि हूँ। सैड हैरियट, हैरियट ने कहा। You will be what you are, अरे भाई जो तुम हो वही तो तुम बनोगे। You will have to be, तुम्हें बनना ही पड़ेगा। सैड नान, नान ने कहा। Who was अनकंसर्नली डार्निंग, नान जो कि अनकंसर्नली यानी उदासीनता से, बिना इन लोगों की तरफ ज़्यादा ध्यान दिए, इनके डिस्कशन में, इनके विचार विमर्श में बिना कोई भाग लिए वो क्या कर रही थी, डार्निंग। डार्निंग मीन्स रफू करना। अगर कोई आपका कपड़ा फट जाता है तो उसमें पैच वर्क करते हैं, रफू करते हैं, तो यही काम वो कर रही थी। और अनकंसर्नली का मतलब कोई उदासीनता से, बिना कोई रुचि लिए वो अपना काम कर रही थी, रफू कर रही थी नान। इन the end, अंत में, everyone is what they are, हर कोई वही बनता है जो वो होता है। But how shall I know, लेकिन मैं ये जानूंगी कैसे कि मैं क्या बनूंगी, मैं क्या हूँ और मैं क्या बनूंगी, ये मैं कैसे जानूंगी। क्राइड हैरियट, हैरियट चिल्लाई, चैफिंग। अब चैफ क्या होता है, एक तो छिलका होता है किसी भी अनाज के ऊपर, जैसे गेहूं के ऊपर, गेहूं की बाली अगर आपने देखी हो तो उसके ऊपर जो छिलका होता है उसको चैफ बोलते हैं। या फिर एक कोई भी सॉफ्ट चीज़ के ऊपर पपड़ी जम जाती है उसको चैफ बोलते हैं। लेकिन यहाँ जो चैफ का तात्पर्य है वहाँ जैसे कोई गुस्से में होता है तो एक सिकुड़न पड़ जाती है चेहरे पर, यहाँ उसका तात्पर्य चैफिंग का वही है कि भौहें सिकोड़ते हुए हैरियट चिल्लाई कि मैं जानूंगी कैसे। You will find out as you grow, you will find out, तुम्हें पता चल जाएगा, एज you grow, जब तुम बड़ी होगी। सैड नान, नान ने कहा। Running her needle in and out of the sock stretched on her hand. तो नान ने कहा रनिंग हर नीडल, वो क्योंकि ऊपर अभी बताया ना आपको डार्निंग कर रही है, वो रफू कर रही है, तो अपनी सुई को दौड़ाते हुए इन एंड आउट मोजे को यानी इस सॉक मीन्स मोजा, सॉक्स होते हैं, तो अपने मोजे के अंदर और बाहर सुई को दौड़ाते हुए, और वो मोजा कहाँ फैला हुआ है, स्ट्रेच्ड मीन्स फैला हुआ है, ऑन हर हैंड, उसके हाथ पर, उसमें सुई चलाती जा रही है और बात करती जा रही है। That seemed altogether too slow for Harriet, और उसका जो नीडल चलाना हैरियट को बड़ा स्लो लग रहा था, बड़ा धीरे लग रहा था। Bee, what will you be? Bee, तुम क्या बनोगी? एन एक्ट्रेस, एक अदाकारा, और अ हॉस्पिटल नर्स, या फिर किसी अस्पताल की नर्स, और अ डॉक्टर, या एक डॉक्टर, अ ग्रेट डॉक्टर, एक महान doctor. When you are grown up, जब तुम बड़ी हो जाओगी, what will you be, तुम क्या बनोगी? How can I tell, मैं कैसे बता सकती हूँ, टिल I get there, जब तक मैं वहाँ पहुँच नहीं जाती, या जब तक मैं कुछ बन नहीं जाती, मैं कैसे बता सकती हूँ क्या बनूँगी? आस्क्ड बी, बी ने पूछा। बट से, लेकिन बोलो तो, you must say, तुम्हें बोलना तो चाहिए, तुम्हें बताना तो चाहिए, कहना तो चाहिए कि तुम क्या बनोगी। You must be something, तुम्हें कुछ ना कुछ तो बनना ही होगा ना। I shall wait, मैं तो इंतजार करूंगी, टिल I am, जब तक कि मैं बन नहीं जाती। सैड बी, बी ने कहा, टॉलरेंटली, टॉलरेंटली सहिष्णुता से, सहन शक्ति के साथ। एंड then be it, और तब बन जाऊंगी। भाई मैं तो इंतजार करूंगी जब तक बन नहीं जाती, और जब बनूंगी तो बन जाऊंगी। एंड then be it, और तब बन जाऊंगी। That is a funny sort of answer, ये तो बड़ा हास्यास्पद सा उत्तर है। सैड हैरियट, हैरियट ने कहा, डिसगस्टेड, निराश होते हुए, ये तो बड़ा बेकार सा उत्तर है भाई, बड़ा हास्यास्पद उत्तर है। It is rather a good one, अरे भाई यही ज़्यादा अच्छा उत्तर है, सैड नान, नान ने कहा। Harriet found her family maddening, Harriet को अपना परिवार पागल करने वाला लगता था।
फादर वॉज़ टू बिज़ी, पिताजी बहुत व्यस्त थे। In a general family and office way, वो परिवार और ऑफिस इसी के बीच में घूमते रहते थे। सुबह ऑफिस जाते थे, शाम को घर आते थे, फिर सुबह ऑफिस जाते थे, फिर शाम को घर आते थे, तो वो इसी में घूमते रहते थे। To have any special time to spare for Harriet, और वो उसमें इतने व्यस्त रहते थे कि हैरियट के लिए उनके पास कोई समय नहीं था। और फॉर एनी ऑफ देम, या फिर किसी और बच्चे के लिए उनके पास कोई समय नहीं था। मदर वॉज बिजी टू, माँ भी बिजी थी, माँ भी व्यस्त थी। विद द हाउस, घर के, with the house, the family, the servants, घर के साथ बिजी थी, फैमिली परिवार के साथ बिजी थी, सर्वेंट्स नौकरों के साथ बिजी थी, नोट्स अपने नोट्स बनाने में बिजी थी, लेटर्स घर में जो पत्र आते थे उन पत्रों को पढ़ना, उनका जवाब देना, इसमें बिजी थी माँ। और एंड लेसन्स एंड अकाउंट्स, अपने पाठ, अपने अकाउंट, अपने खाते, उन सबको संभालने में माँ बिजी थी। एंड बिसाइड्स, और इसके अलावा she was having another baby, उनको एक और बच्चा होने वाला था सून, जल्दी ही। And had not to be disturbed, और उनको डिस्टर्ब नहीं किया जा सकता था, उनको परेशान नहीं किया जा सकता था। नान और वेल नान वॉज नान, नान तो फिर नान थी। And to Harriet that was like bread, और हैरियट के लिए जो नान थी वो ब्रेड की तरह थी, रोटी की तरह थी। टू एवरी डे, जो कि बहुत ज़्यादा सुलभ होती है रोज़ाना, रोटी भरपेट मिलती है रोज़ाना। एंड टू नेसेसरी, और इतनी ज़्यादा आवश्यक होती है टू बी रिगार्डेड, कि उसको सम्मान नहीं दिया जा सकता। Though she was the staff of life, हालांकि वो जीवन की रीढ़ थी। अब देखिए इस इमेजरी को, इस कंपैरिजन को देखिए कि नान क्योंकि घर में ही हर वक्त होती थी, उसके लिए हमेशा अवेलेबल थी, तो जैसे रोटी हमेशा अवेलेबल है, रोज़ाना मिलती है, बहुतायत में मिलती है, लेकिन हम उसकी कीमत नहीं पहचानते क्योंकि रोज़ाना मिल रही है, भरपेट मिल रही है, हाँ, इसलिए हम उसकी कीमत नहीं पहचानते। तो ऐसे ही उसके लिए, हैरियट के लिए नान थी जो हमेशा उसके लिए अवेलेबल थी, घर में थी, लेकिन हैरियट उसकी कोई कीमत नहीं जानती थी, Too necessary to be regarded, यानी उसको वो कोई सम्मान नहीं दे सकती थी। There used to be Bee, और घर में बी होती थी, but now Bee was different, लेकिन बी अब बदल गई थी, बड़ी थी ना, वो बदल गई थी। She had withdrawn from Harriet, वो हैरियट से दूर हो गई थी। She was quite altogether elderly and distant, वो एकदम से बड़ी थी और इसलिए उससे दूर थी हैरियट से। हैरियट से क्योंकि जो बच्चे सेम एज ग्रुप के होते हैं वही अपनी बातें शेयर कर पाते हैं एक दूसरे से, तो अब बी क्योंकि बड़ी थी तो वो ऑल टुगेदर एल्डरली, पूरी तरीके से बड़ी थी एंड डिस्टेंस, इसलिए हैरियट से दूर थी। And she had new predilections, और अब उसको नई नई चीज़ें मिल गई थीं, नए नए कंसर्न्स थे उसके, नई नई चिंताएँ थीं उसकी, नई नई रुचियाँ थीं उसकी। बड़ी हो गई थी ना तो उसकी रुचियाँ अलग थीं और नई थीं। फॉर इंस्टेंस, उदाहरण के लिए, एक उदाहरण उसकी रुचि का ये देखिए जो कि हैरियट को पसंद नहीं है। For instance she had made friends with Valerie, उसने हैड मेड फ्रेंड्स यानी उसने दोस्ती कर ली थी, बी ने दोस्ती कर ली थी किससे? वैलरी से। फ्रॉम अक्रॉस द रिवर, जो कि नदी के उस पार रहती थी, लड़की वैलरी नदी के पार रहती थी। अ बिग हार्ड गर्ल, एक बड़ी लंबी तगड़ी लड़की, हुम हैरियट डिसलाइक्ड, जिसको कि हैरियट नापसंद करती थी, एंड फियर्ड, हैरियट उससे डरती भी थी, and who switched Bee away, जिसने कि बी को चुरा लिया था, यानी बी को उसने अपनी तरफ आकर्षित कर लिया था, या कह सकते हैं बी को छीन लिया था। विद सीक्रेट्स एंड हैपनिंग, कुछ ऐसे रहस्य बताकर, कुछ ऐसी घटनाएं बताकर, in which Harriet had no part, जिनमें हैरियट का कोई भाग नहीं था, यानी कुछ ऐसे रहस्य, कुछ ऐसी घटनाएं वैलरी ने बी को बता रखी थी जो हैरियट को नहीं बताई थी, हैरियट का उनसे कुछ लेना देना नहीं था। She was no longer sure of Bee, अब हैरियट को बी पर भरोसा नहीं रहा था। Harriet would have liked to play with Bogie, Harriet को बोगी के साथ खेलना अच्छा तो लगता, हैरियट वुड हैव लाइक्ड, यानी हैरियट को पसंद तो आता, to play with Bogie, Bogie के साथ खेलना, though he was much younger, यद्यपि वो बहुत छोटा था। She was young to, वो भी छोटी थी, खुद भी छोटी थी। इन स्ट्रीक्स, स्ट्रीक्स का मतलब तो होता है लाइनें, और स्ट्रीक्स का एक अर्थ होता है ये जो वेन्स होती हैं हमारे हाथों में, ये वेन्स, ये तो नसें होती हैं, तो उसकी नसें बहुत छोटी थी। कहने का तात्पर्य है कि वो खुद भी छोटी थी, बोगी भी छोटा था, वो खुद भी छोटी थी। But Bogie played in his own Bogie way, लेकिन बोगी जो खेलता था वो अपने बोगी वे में खेलता था, यानी उसका खेलने का खुद का अलग तरीका था। That was not at all Harriet's, जो कि हैरियट का तो बिल्कुल नहीं था। Harriet could never leave anything alone, Harriet कभी भी किसी भी चीज़ को अकेला नहीं छोड़ सकती थी। And Bogie liked things to be alive, लेकिन बोगी चाहता था कि हर चीज़ अलाइव हो, हर चीज़ सजीव हो, हर चीज़ जिंदा हो। एंड बिहेव देमसेल्व्स, और अपने आप व्यवहार करे इन their own way, अपने तरीके से। फॉर इंस्टेंस, उदाहरण के लिए, he played with lizards and grass snakes, वो खेलता था छिपकलियों से और घास में मिलने वाले छोटे-छोटे सांपों से। He played armies with insects, वो कीड़े मकोड़ों की सेनाएँ बनाकर खेलता था। He did not like toy soldiers, उसको खिलौने वाले सैनिक बिल्कुल पसंद नहीं थे। They are all tiny, ये तो सब बड़े छोटे हैं, खिलौने वाले जो, अ, सैनिक हैं ये तो सब बड़े छोटे हैं। He said, वो कहा करता था। I play soldiers with insects, या वो ढंग से प्रोनाउंस नहीं कर पाता इंसेक्ट्स को, तो मैं तो भाई कीड़े मकोड़ों की सेना बनाकर खेलूंगा। But can't you pretend Bogie, asked Harriet, लेकिन क्या तुम प्रिटेंड नहीं कर सकते बोगी? अब प्रिटेंड करने का मतलब यहाँ पर कल्पना करना या बहाना करना या मान लेना। जैसे कि तुम सो-, इन सोल्जर्स को, जो टॉय सोल्जर्स हैं, खिलौने वाले सोल्जर्स हैं, उनको असली सोल्जर मान के नहीं खेल सकते उनके साथ जो कीड़े मकोड़ों के साथ खेलते हो। तो बट कांट you pretend, क्या तुम मान नहीं सकते, क्या, क्या तुम कल्पना नहीं कर सकते बोगी कि ये जो टॉय सोल्जर्स हैं ये असली सोल्जर्स हैं? आस्क्ड हैरियट, हैरियट ने कहा, पूछा। नो, नहीं, I can't, मैं नहीं प्रिटेंड कर सकता, मैं नहीं मान सकता।
सेड बोगी बोगी ने कहा I like live insects फिर से उसने गलत प्रोनाउंस किया, छोटा है ना, छोटा बच्चा है। बेस्ट मैं तो जीवित कीड़े मकोड़ों को ही सबसे अच्छा मानता हूँ, सबसे ज़्यादा पसंद करता हूँ। He was a very thin little boy वो एक बड़ा दुबला पतला सा छोटा बच्चा था। With thin arms and legs उसकी पतली पतली बाहें थीं, पतली पतली टांगें थीं। His hair was cut short उसके बाल छोटे छोटे कटे हुए थे। And his forehead showed sensitive and lumpy और उसका जो फोरहेड यानी माथा शोड दिखाई देता था सेंसिटिव मीन्स संवेदनशील एंड लंपी और पिलपिलासा। वाइल his eyes जबकि उसकी आँखें वर स्मॉल छोटी थीं एंड ब्राउन और कत्थई थीं एंड क्विक और तेज थीं एंड लाइव और सजीव थीं, जीवन से भरी हुई थीं। He was absorbed वो डूबा रहता था in a completely happy and private life of his own एक कंप्लीटली हैप्पी पूरी तरीके से खुशगवार एंड प्राइवेट और एकांत जीवन में जो कि उसका अपना था। And though he occasionally needed Harriet और यद्यपि उसे अकेजनली कभी कभी हैरियट की ज़रूरत होती थी। It was seldom for long लेकिन सेल्डम मीन्स मुश्किल से ही कभी फॉर लॉन्ग लंबे समय तक होती थी। यानी हैरियट की कभी कभी ज़रूरत होती थी, लेकिन लंबे समय तक ज़रूरत हो, ऐसा तो मुश्किल से ही कभी होता था। सेल्डम मीन्स मुश्किल से ही कभी। His best game was उसका सबसे अच्छा खेल था। क्या था? Going round the garden without being seen बगीचे में जाना विदाउट बीइंग सीन मीन्स बिना किसी को दिखे, चुपचाप से। And that hid him even from her और क्योंकि वो चुपचाप से जाता था तो उससे भी छिप जाता था फ्रॉम हर उससे किससे? यानी कि हैरियट से। हैरियट से भी वो बचकर चुपचाप छुपकर बगीचे में चला जाता था। He was always being stung हमेशा ही उसको कोई डंक मार देता था, कभी मधुमक्खी डंक मार, स्टंग माने, स्टिंग माने डंक मारना होता है, स्टंग उसकी सेकंड फॉर्म में। तो अक्सर उसको डंक मार देता था कोई ना कोई। यहाँ पर स्टंग थर्ड फॉर्म है, वैसे सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों ही स्टंग हैं स्टिंग की। और ब्रूइज्ड या फिर उसको चोट लग जाती थी, किस्सा लग जाता है ना तो उसको ब्रूइज्ड बोलते हैं। चोट लग जाती थी और बिटन या फिर उसको किसी के द्वारा काट लिया जाता था। बट he managed, लेकिन वो संभाल लेता था टू कंटेन his wounds, अपने घावों को, अपने घावों को संभाल लेता था, ठीक कर लेता था। As Bee did her difficulties, जैसे कि बी अपनी परेशानियों को संभाल लेती थी। बी अभी आपको पता ना सबसे बड़ी थी, तो जैसे वो अपनी कठिनाइयों को संभाल लेती थी वैसे ही बोगी भी अपने घावों को संभाल लेता था। You will get into trouble, तुम परेशानी में फंस जाओगे। वन ऑफ these days, किसी दिन। Said jealous discontented Harriet. Jealous ईर्ष्यालु, डिसकंटेंटेड असंतुष्ट। तो हैरियट जो कि उससे थोड़ी ईर्ष्या करती थी और थोड़ी असंतुष्ट रहती थी क्योंकि उसके साथ खेलने वाला कोई नहीं है। बोगी अपने में मस्त रहता है, अपने चला जाता है गार्डन में और अपने कीड़े मकोड़ों के साथ खेलता है, तो इसलिए वो उससे जेलस भी थी क्योंकि वो तो एंजॉय कर रहा था अपनी लाइफ को, मज़े से खेल रहा था, और वो वो असंतुष्ट थी और जेलस भी थी। बट ही ओनली स्माइल, लेकिन वो तो केवल मुस्कुरा देता था। एंड she sensed, और वो समझ जाती थी that he preferred to get into his own trouble himself. That he preferred कि वो ज़्यादा पसंद करता था to get into his own trouble, अपनी परेशानियों में जाना, हिमसेल्फ अकेला। It was no good, इसका कोई फ़ायदा नहीं था, यानी उसको कुछ भी कहने का कोई फ़ायदा नहीं था। It was just not possible to play with Bogie, Bogie के साथ खेलना संभव ही नहीं था। In her loneliness Harriet was driven to adopt places. In her loneliness, अपने अकेलेपन में, हैरियट वॉज ड्रिवन, हैरियट बाध्य हो गई थी, मजबूर हो गई थी, टू एडॉप्ट प्लेसेस, जगहों को, स्थानों को अपनाने के लिए। There was her cubby hole under the stairs. एक जगह जो अपने उसने अपना रखी थी वो क्या था? There was her cubby hole, cubby hole छुपा हुआ स्थान, अंडर the stairs सीढ़ियों के नीचे। आपने देखा होगा जीने के नीचे, सीढ़ियों के नीचे एक गुफा नुमा जगह बन जाती है तो उसको कबी होल बोलते हैं। तो वो स्थान उसने अपना बना रखा था। And there was a place at the end of the jetty. And there was a place, एक और जगह थी at the end of the jetty. Jetty जहाँ पर नावें खड़ी होती हैं, ये इन बच्चों का जो घर है वो एक नदी के किनारे है और वहाँ पर नावें खड़ी होने के लिए जगह है उनके घर के पास, तो उसको जेटी बोलते हैं। तो वहाँ जेटी जहाँ पर ख़त्म होता था वहाँ पर एक जगह थी, वो हैरियट ने अपनी बना रखी थी। The landing stage by the house, landing stage जहाँ पर ज़मीन पर नावें खड़ी होती थीं, बाय the house घर के पास। Harriet liked to sit on the end of it. Harriet को पसंद था इसके एंड में, इसके अंत में बैठना, इसके एक छोर पर बैठना। हर लेग्स हैंगिंग डाउन, उसकी टांगें नीचे लटकती रहती थीं। Her back warmed with sun, उसकी पीठ गर्म हो जाती थी धूप से। Her ears filled with the cool gurgling of the water, her ears filled, उसके कान भर जाते थे with the cool gurgling of the water against the jetty poles. तो जेटी जो वहाँ पे नावों के ठहरने का स्थान बना हुआ था, उसके पोल से, उसके खम्भों से पानी टकराता था। गर्गलिंग वाटर मान नहीं कि कलकल करता हुआ पानी, पानी के कलकल की आवाज़ आती थी, पानी उन खम्भों से टकराता था और आवाज़ करता था, तो वो आवाज़ उसके कानों में बजती रहती थी, भरती रहती थी। How is it a secret hole when it isn't a secret and it isn't a hole? How is it a secret hole? ये एक सीक्रेट होल कैसे हुआ, ये एक रहस्यमयी जगह कैसे हुई? When it is it isn't a secret, जब ये ना तो रहस्य रहा, and it isn't a hole, और ना ही वो गुफा रही। Valerie asked about the secret hole. Valerie ने सीक्रेट होल के बारे में पूछा। वेलरी ये वही लड़की है, आपको याद होगा, नदी पार की, जो कि हैरियट को पसंद नहीं है। वेलरी ने ये सवाल किया। But it still felt secret to Harriet, लेकिन हैरियट को तो ये सीक्रेट लगता था। वेलरी के कहने का तात्पर्य है कि ये सीक्रेट होल कैसे हुआ, जबकि मुझे मालूम है, मुझे दिख रहा है, छुपा हुआ स्थान तो ये है नहीं, तुम इसको सीक्रेट होल कैसे बोलती हो? लेकिन but it was but it still felt secret to Harriet, लेकिन हैरियट को तो ये रहस्यमयी ही लगता था, छुपा हुआ ही लगता था।
Though she used the jetty for the more open thoughts, though she used the jetty, यद्यपि वह प्रयोग करती थी जेटी को, उस स्थान को वह प्रयोग करती थी। कौन प्रयोग करती थी? हैरियट। किस चीज के लिए? फॉर मोर ओपन थॉट्स, अपने खुले विचारों के लिए। अर्थात जगह तो छिपी हुई थी लेकिन विचार उसके खुल जाते थे यहाँ पर आकर, वो नई नई कल्पनाएँ करती थी, तो अपने खुले विचारों के लिए वो इस स्थान को प्रयोग करती थी। द फ्लोइंग वाटर, तैरता हुआ पानी, helped her thoughts to fle flow, उसके विचारों को भी तैरने में मदद करता था। She had also, though she did not yet understand about this, an affinity with the cork tree. She had also, एक चीज और थी उसके पास, though she did not yet understand about this, यद्यपि वो अभी इसको समझती नहीं थी, an affinity with the cork tree, affinity होती है समानता, with the cork tree, cork के पेड़ के साथ, कॉर्क के पेड़ से उसको एक संबंध महसूस होता था, एक संबंध दिखाई देता था, लेकिन ये क्या संबंध था वो अभी इसको समझती नहीं थी। It was her tree, ये उसका पेड़ था। बच्चे बांट लेते हैं ना कि ये तेरा पेड़ है, ये मेरा पेड़ है, तो ऐसे ही इन बच्चों ने भी पेड़ बांट रखे थे घर में, बगीचे में, तो ये कॉर्क ट्री हैरियट का था। It was her tree. As the brilliant jacaranda tree, जैसे कि चमकता हुआ जैकारेंडा का पेड़, द बम्बूज बांस का पेड़, and the lace tangles of bridal creeper in the garden belonged to Bee. ये इतनी चीज़ें बी की थीं। क्या क्या था इसमें? एक तो ब्रिलियंट जैकारेंडा ट्री, चमकता हुआ जैकारेंडा का पेड़, द बम्बूज बांस का पेड़, and the lace tangled lace tangles of bridal creeper. Bridal creeper एक क्रीपर मीन्स बेल होती है, और ब्रिडल क्रीपर एक बेल होती है जिस पे सफ़ेद रंग के फूल आते हैं। और लेस टेंगल्स, लेस फीता, लेस मीन्स फीता होता है, टेंगल मीन्स उलझना होता है। आपने देखा होगा कि जो लताएँ होती हैं, जो बेलें होती हैं, उनसे धागे जैसी आकृतियाँ निकलती हैं और उनको कोई भी चीज़ मिल जाए, चाहे कोई लकड़ी मिल जाए, कोई आ, किसी पेड़, दूसरे पेड़ का तना मिल जाए, तो उससे लिपट जाती हैं। उसको टेंगल्स, लेस टेंगल्स बोलते हैं। लेस माने धागा और टेंगल मीन्स उलझना या लिपटना। तो lace tangles of bridal creeper, bridal लता के जो धागे उलझे हुए थे इन द गार्डन, बगीचे में, बिलोंग टू बी, ये बी के थे।
And the tight miracle nail rosebuds were Victoria's और एक मेरेकल नियल रोज़ होता है, पीले रंग का गुलाब होता है तो उसकी कलियाँ, टाइट मीन्स सॉलिड, उसकी ठोस कलियाँ वर विक्टोरियाज, वो विक्टोरिया की थी। वाई, क्यों? She did not know, उसे नहीं मालूम था। But she liked to go to the cork tree, लेकिन उसे कॉर्क ट्री के पास जाना पसंद था। She liked to look up into it, वो इसकी ओर, इसके ऊपर इसकी तरफ देखना पसंद करती थी, उसे अच्छा लगता था। And if she really wanted to hear the river she went to listen it listen to it there. And if she really wanted to hear the river, और अगर वो वास्तव में नदी की आवाज़ सुनना चाहती थी, she went to listen to it there, तो वो नदी की आवाज़ सुनने के लिए कहाँ जाती थी? कॉर्क ट्री के पास, वहीं खड़े होकर वो नदी की आवाज़ को सुनती थी। There it was not too loud, वहाँ क्या होता था कि नदी का जो शोर होता था वो टू लाउड, ज़रूरत से ज़्यादा तेज नहीं होता था। टू नियर, और ना ही नदी ज़रूरत से ज़्यादा उसके पास होती थी। Drawing Harriet drawing her away as it did on the jetty, यानी ये जो पेड़ था वो हैरियट को आ, बुला लेता था, drawing her away as it did on the jetty, उसको दूर बुला लेता था, ड्राइंग हर अवे उसको दूर बुला लेता था, as it did on the jetty, जैसे कि जेटी पर होता था। Under the cork tree, cork tree के नीचे she could hear it running steadily, यानी जहाँ अगर वो नदी के पास में सुनती थी इस आवाज़ को, नदी की आवाज़ को, तो उसे वो बहुत ज़्यादा टू लाउड लगता था, बहुत ज़्यादा पास होती थी नदी और उसे ऐसा लगता था कि यहाँ से वो थोड़ा दूर जाए, तो वो कहाँ जाती थी? Under the cork tree, cork tree के नीचे she could hear it running steadily, तो वहाँ पर उसको सुन सकती थी नदी को चलते हुए स्टेडीली, शांति से, लगातार, कामली मीन्स शांति से और स्टेडीली मीन्स लगातार। And with it always the puff steam puff from the works, और इसके साथ हमेशा पफ होता था, वहाँ पर झाग होता था फ्रॉम the works, जो फैक्ट्रियों से आता था वो भी उसको दिखाई देता था।
It goes on goes on said Harriet. ये होता रहता है, होता रहता है, हैरियट कहती थी। Her head against the cork tree, अपना सिर कॉर्क ट्री के सामने रखकर। I wonder what is going to happen to us, मुझे बड़ा आश्चर्य हो रहा है कि हमारे साथ क्या होने वाला है। And by that she meant of course what is going to happen to me, और इस बात से उसका तात्पर्य होता था, and by this she meant, इससे उसका तात्पर्य होता था ऑफ कोर्स वास्तव में, what is going to happen to me, कि मेरे साथ क्या होने वाला है। यानी वो कहती थी हमारे साथ क्या होने वाला है, अस, अस वर्ड यूज करती थी, लेकिन वास्तव में वो जानना चाहती थी कि उसके साथ क्या होने वाला है, यानी उसका भविष्य क्या होने वाला है। There were ways of telling, अब ये भविष्य बताने के कई तरीके थे। Nan used sometimes to play charms with them, नान कभी-कभी उनके साथ जादू का खेल खेलती थी। She dropped pieces of lead tin foil into a saucepan of boiling water. She dropped, वो डाल देती थी, pieces of tin, lead tin foil, कुछ सीस, लेड मीन्स सीसा होता है, टिन फॉइल जस्ते की चादर, तो उसके कुछ पीसेस वो डाल देती थी इनटू अ सॉस पैन, एक कढ़ाई में, ऑफ बॉइलिंग वाटर, उबलते पानी की। And when they were softened, और जब वो मुलायम हो जाते थे, पिघल जाते थे हल्के से, क्योंकि, अ, टेम्परेचर की वजह से, अ, ये मेटल्स पिघलने लगती हैं, सॉफ्ट होने लगती हैं। She lifted them out, तो वो उनको निकालती थी विद अ स्पून, एक चम्मच से, on to a cold plate, एक ठंडी प्लेट में, वेयर दे हार्डेंड, जहाँ वो फिर से कड़क हो जाते थे। Whatever shapes they made told your future, तो वापस जब वो, अ, कड़े हो जाते थे तो वो जो भी आकार लेते थे वही आपका भविष्य होता था। इस तरीके से वो भविष्य बताती थी। They played this one Sunday morning some three weeks after Diwali. उन्होंने they played this, उन्होंने यही खेल खेला जादू का, वन संडे, एक रविवार को, वन संडे मॉर्निंग, रविवार की सुबह को, some three weeks after Diwali, Diwali के करीब तीन सप्ताह बाद, when Valerie had come to spend the day, जब वैलरी उनके घर आई हुई थी अपना दिन बिताने के लिए।
Captain John too had limped up the drive after breakfast. Captain John भी आए हुए थे। लिम्ड अप, लिम्प मीन्स लंगड़ाकर चलना, the drive सड़क से, आफ्टर ब्रेकफास्ट नाश्ता करने के बाद, सुबह का अपना ब्रेकफास्ट करके लंगड़ाते हुए कैप्टन जॉन भी आ गए थे सड़क से। एंड वॉज there, और वो वहाँ पर थे, सिटिंग बाय नान, नान के पास बैठे हुए, his stick propped by his chair, और उनकी जो छड़ी थी वो उनकी चेयर से, अ, के पास रखी हुई थी, चेयर से लगी, लगी हुई रखी हुई थी, क्योंकि ये जो मिस्टर जॉन हैं, कैप्टन जॉन हैं, वो, अ, लंगड़े हैं, चल नहीं पाते हैं। He is always here, always, ये जब देखो तब यहाँ चले आते हैं। थॉट हैरियट क्रॉसली, हैरियट ने गुस्से से सोचा, कहा नहीं, केवल सोचा। एंड सो is Valerie, और ऐसी ही वेलरी है। वाई शुड दे बी, ये लोग यहाँ क्यों चले आते हैं? Haven't they homes of their own, इन लोगों के पास अपने घर नहीं है, जो उधर जब देखो तब हमारे घर चले आते हैं। She noticed, उसने देखा, now that when Captain John was alone with them, जब कैप्टन जॉन उनके साथ अकेले होते थे, some of the stiffness went out of his face, तो कुछ स्टिफनेस मीन्स कठोरता, some of the stiffness went out, गायब हो जाती थी, ऑफ his face, उनके चेहरे से। समटाइम्स ही लाफ्ड, कभी कभी वो हँसते थे, and his eyes were not unlike Bogey's, and his eyes were not, और उनकी आँखें नहीं थीं, अनलाइक बोगीज, बोगीज के से भिन्न, नॉट देखिए नेगेटिव और अनलाइक ये भी नेगेटिव, तो जब दो नेगेटिव मिलते हैं तो वो पॉजिटिव बन जाता है। नॉट अनलाइक, not like होता तो जै-, बोगी के जैसी नहीं थी, not like bogies तो इसका तात्पर्य होता बोगी के जैसी नहीं थी। अब ये है not unlike bogies, तो दोनों जगह नेगेटिव है तो ये पॉजिटिव हो गया, इसका मतलब बोगी के जैसी ही थी। Were not unlike bogies except, सिवाय, यानी बोगी के जैसी ही थी उनकी आँखें, अंतर क्या था सिवाय इसके, that bogies were quick, कि बोगी की जो आँखें थीं वो क्विक थीं, यानी तेज थीं, शार्प थीं। And his had often a curious emptiness, and his और उनकी, उनकी मतलब, अ, कैप्टन जॉन की, had often a curious emptiness, उनमें एक, एम्प्टीनेस खालीपन होता था, क्यूरियस उत्सुकतापूर्ण खालीपन होता था। But they were gentle too, लेकिन वो आँखें जेंटल भी थीं, सज्जनता से भरी हुई थीं। Yes he has nice eyes, हाँ उनकी आँखें अच्छी हैं। हैरियट एडमिटेड, हैरियट ने स्वीकार किया। But I wish he were not so jerky, लेकिन मैं चाहती हूँ कि काश ऐसा होता कि वो इतने जर्की न होते, यानी जर्क मीन्स झटका लगना होता है या धक्का लगना होता है, तो जर्की वो बोलने में थोड़ा सा झटका देते हैं, थोड़ा धक्का देते हैं, तो काश कि वो इतने जर्की न होते, धक्का देने वाले नहीं होते, झटके से बोलने वाले नहीं होते। Why is he so jerky, वो इतना झटका दे के क्यों बोलते हैं। She had asked mother irritably, एक दिन उन्होंने, उसने गुस्से से माँ से पूछा, हैरियट ने माँ से पूछा कि ऐसे क्यों हैं ये, जब देखो तब झटके से बोलते हैं, झटके से बात करते हैं। Because he was hurt so badly, क्योंकि उनको बहुत बुरी तरीके से चोट लगी थी, वो बहुत बुरी तरीके से घायल हुए थे। सैड मदर, माँ ने कहा, अनबियरेबली हर्ट, असहनीय तरीके से उनको चोट लगी थी, असहनीय तरीके से वो घायल हुए थे। Looking at Captain John now in the light of the soft warm morning, looking at Captain John, Captain John को देखते हुए, नाउ अब, in the light of this soft warm morning, इस नर्म मुलायम सुबह की रोशनी में जब कैप्टन जॉन को उसने देखा, as he bent his head down by Victoria's, जब उन्होंने अपना सिर झुका रखा था विक्टोरिया के सिर के ऊपर, as Victoria leaned against his knee, क्योंकि विक्टोरिया उनके घुटनों पर झुकी हुई थी। It was difficult to think of him, ये बड़ा मुश्किल था उनके बारे में सोचना, एज बीइंग अनबियरेबली हर्ट, कि वो असहनीय तरीके से घायल हुए हों। अनबियरेबली, असहनीय तरीके से, क्वेश्चन हैरियट, हैरियट ने सवाल किया। रिंकलिंग हर फोरहेड, अपने माथे पर बल डालते हुए, रिंकलिंग सिकोड़ते हुए, भौहें सिकोड़ते हुए या माथे पर बल डालते हुए। What is unbearable, असहनीय क्या होता है? When I caught my nail in the railway carriage door, I went mad with pain. When I caught my nail, जब मेरा नाखून फंस गया था, in the railway carriage door, रेलगाड़ी के डिब्बे में, रेलगाड़ी के डिब्बे के दरवाजे में।
I went mad with pain मैं दर्द से पागल हो गई थी। मैड पागल। Then why isn't he mad तो ये पागल क्यों नहीं हुए? Why didn't he die ये मरे क्यों नहीं? What is it that made him live ये क्या है जिसने उन्हें जीवित रखा एंड not go mad और पागल नहीं होने दिया? He must be stronger than we think वो ज़रूर ज़्यादा ताकतवर हैं, ज़्यादा मज़बूत हैं उससे जितना हम सोचते हैं सैड हैरियट हैरियट ने कहा looking at Captain John Captain John को देखते हुए। She considered him as he put Victoria carefully away and took the saucepan from Nan. She considered him, उसने उसको ध्यान से देखा। किसने किसको ध्यान से देखा? हैरियट ने कैप्टन जॉन को ध्यान से देखा। As he put Victoria carefully away, अब विक्टोरिया उनके घुटनों पर झुकी हुई थी ना, तो उसको बहुत सावधानी से उन्होंने अपने घुटनों से हटाया। And took the saucepan from Nan, और नान के हाथ से वो कढ़ाई ले ली। To let Nan have a change and rest, जिससे कि नान को आराम मिल जाए, वो थोड़ा आराम कर ले। His hands were steady now, उनके हाथ अब एकदम स्टेडी थे, स्थिर थे। And his face had colour, और उनके चेहरे पर रंग आ गया था। From the warmth of the fire, आग जली हुई थी ना, तो आग की गर्मी से उनके चेहरे पर रंग आ गया था। ही लुक्ड बिग, यस, वो बड़े दिखाई दे रहे थे, हाँ। Almost strong among the children, और बच्चों के बीच में थे तो वो बहुत स्ट्रॉन्ग, बहुत मजबूत दिखाई दे रहे थे। एंड his hair, और उनके बाल, दैट वॉज डार्क, जो काले थे, पैच्ड विद वाइट, और बीच बीच में सफ़ेद थे, वॉज अट्रैक्टिव, उनके बाल अट्रैक्टिव दिख रहे थे, बहुत आकर्षक दिख रहे थे। लाइक अ मैगपाई, एक मैगपाई की तरह। वाई मैगपाई कहते हैं बातूनी व्यक्ति को जो बहुत बोलता है, लेकिन मैगपाई का वो अर्थ यहाँ पर लागू नहीं होगा। मैगपाई एक चिड़िया होती है, आपने देखा होगा, एक बड़ी कलरफुल सी बर्ड होती है जिसको हम नीलकंठ बोलते हैं। तो यहाँ पर वही अर्थ लगेगा मैगपाई का, लाइक अ मैगपाई।
वॉज़ अट्रैक्टिव, वो बड़े आकर्षक दिखाई दे रहे थे, लाइक अ मैगपाई यानी नीलकंठ की तरह। थॉट हैरियट, हैरियट ने सोचा, why he is very good looking, क्यों वो तो बड़ा अच्छा दिखता है। अभी तक वो पसंद नहीं करती थी, लेकिन अब उसे लगने लगा है कि कैप्टन जॉन अच्छे लगते हैं देखने में। Though Harriet thought Harriet in surprise, Harriet ने आश्चर्य से सोचा। She knew Nan admired him, वो ये जानती थी कि नान उनको पसंद करती थी। He is like a young prince said Nan. Nan ने कहा कि वो एक युवा राजकुमार जैसे दिखते हैं। He is poor boy, वो बड़े बेचारे हैं, बड़े बेचारे आदमी हैं, बेचारे लड़के। ओ Nan said Harriet impatiently, अरे नान, हैरियट ने अधीरता से कहा, and why does he come all the time, all the time, लेकिन वो इतनी जल्दी जल्दी क्यों आते रहते हैं, जब देखो तब आ जाते हैं जल्दी जल्दी। Perhaps we have something he needs, शायद हमारे पास कुछ ऐसा है जिसकी उन्हें आवश्यकता है। सैड नान, नान ने कहा। व्हाट, क्या हमारे पास ऐसा क्या है? I don't know, मुझे नहीं मालूम। We must pray for him, हमें उसके लिए प्रार्थना करनी चाहिए। He will go on when he is ready, वो चले जाएँगे जब वो तैयार होंगे। सैड नान, नान ने कहा। गो ऑन, चले जाएँगे। वेयर, कहाँ? आस्क्ड हैरियट, हैरियट ने पूछा। But Nan did not say, लेकिन नान ने कुछ नहीं कहा। Instead she added in her admonitory seeing through Harriet voice. Instead इसके बजाय, उसके प्रश्न का तो उत्तर नहीं दिया, उसके बजाय she added, उसने आगे जोड़ा, आगे कहा, in her admonitory, admonitory means डांटने वाली, सीइंग थ्रू हैरियट, हैरियट के आर पार देखते हुए, वॉइस आवाज़, तो ये सीइंग थ्रू हैरियट, इसको भी एडजेक्टिव बना दिया। वैसे एडजेक्टिव जो वॉइस के लिए यूज़ हुआ है वो है एडमोनिटरी, डांटने वाली आवाज़। अब सीइंग थ्रू हैरियट, हैरियट के आर पार देखते हुए उसने कहा डांटने वाली आवाज़ में, now you are not to go saying anything to him, अब ऐसा मत करना कि जाके उनको कुछ बोल दो, उनको जाके कुछ मत बोल देना Harriet. As if I would, जैसे कि मैं बोल ही दूँगी, सैड हैरियट इंडिग्नेंटली, हैरियट ने गुस्से से कहा। बट she knew, लेकिन वो जानती थी, that naan was right, कि नान सही थी, and that probably her curiosity would get the better of her, और प्रोबेबली संभवतः हर क्यूरियोसिटी, उसकी उत्सुकता, would get the better of her, उसके ऊपर अधिकार कर लेती। Get the better of means उसके ऊपर हावी हो जाती। अ यंग प्रिंस, एक युवा राजकुमार, थॉट हैरियट नाउ, अब हैरियट ने सोचा। She was not quite so sure, वो एकदम से श्योर नहीं थी, एक बार एकदम से उसे यकीन नहीं था दैट नान वॉज रॉन्ग, कि नान गलत थी। Captain John said Valerie, Valerie ने कहा Captain John will you drop a charm for me, क्या आप मेरे लिए एक जादू करोगे? Valerie by courtesy of the family to her place as visitor had been given the first turn. अब इसको सेंटेंस को ऐसे देखिए, Valerie had been given the first turn, Valerie को पहला, अ, मौका दिया जा चुका था, सबसे पहले वैलरी को मौका दिया जा चुका था। अब इसे देखिए, बाय कर्टसी शिष्टाचार की वजह से, ऑफ द फैमिली परिवार के, to her place as visitor, क्योंकि वो वहाँ परिवार में विजिटर थी, मेहमान थी, तो परिवार का शिष्टाचार था, ये कर्टसी थी कि उसे पहले ही मौका दिया जा चुका था। Why then should she have another so soon, तो उसको इतनी जल्दी दूसरा मौका क्यों दिया जाए? It is Harriet's turn, अब तो हैरियट का टर्न है, said Captain John, Captain John ने कहा, क्रिस्पली, क्रिस्पली कड़क आवाज में। एंड हैरियट हर्ड हिम, और हैरियट ने उनकी आवाज़ सुन ली। एंड she knew, और वो जानती थी, वार्मली, वार्मली मीन्स गर्माहट होती है, वार्मथ, यानी उसके अंदर इस बात को जानकर गर्माहट आई। इन एन इंस्टेंट, एक ही पल में, as he heard, as she heard this crispness in his voice, जब उसने ये कड़कदार आवाज़ सुनी, इस कड़कपन से कैप्टन जॉन को बोलते हुए सुना, तो वो जान गई that he did not like Valerie either, कि उन्हें भी वैलरी पसंद नहीं थी। आप लोगों को पता ही है कि हैरियट को वैलरी पसंद नहीं थी, और जैसे कैप्टन जॉन ने जोर से कहा कि ये तो हैरियट का टर्न है, तो हैरियट इस बात को जान गई कि कैप्टन जॉन को भी वैलरी पसंद नहीं है। And did not approve of her, और वो उसका समर्थन नहीं करते। हैरियट केम क्लोजर, हैरियट पास में आ गई। The smell of live charcoal from the brazier filled the veranda with the smell of hot lead from the charms and the smell of warmth in the starch of Nan's apron.
अब ये वरांडा में सारे लोग बैठे हुए हैं और उस वरांडा में बहुत सारी गंध भर गई है। स्मेल किस किस चीज़ की? The smell of live charcoal, जलते हुए चारकोल की गंध। From the brazier, brazier chimney जिसमें आग जल रही है, अंगीठी बोल सकते हैं आप, तो उस अंगीठी में से जलते हुए चारकोल की गंध आ रही है और उसने भर दिया, फिल्ड the वरांडा, पूरा वरांडा भर दिया उस गंध ने। और उसमें काई की गंध है? With the smell of hot lead, गरम लेड होता है सीसा, गरम सीसे की गंध। फ्रॉम the charms, वो जो तावीज़ या वो जो जादू हो रहा था उसमें से आ रही थी। And the smell of warmth, और गंध आ रही थी गर्मी की। इन द स्टार्च, जो कि स्टार्च में थी, माण के अंदर थी। ऑफ नान्स एप्रन, नान ने जो एप्रन पहन रखा था। एप्रन एक कपड़ा होता है जिसे किचन में काम करते वक्त लोग पहनते हैं और वो कॉटन का होता है जनरली, क्योंकि कॉटन जल्दी आग नहीं पकड़ती, सूती कपड़े का होता है। और तो उसमें स्टार्च लगाया जाता है, माढ़ लगाया जाता है, सूती कपड़ों में माढ़ लगाया जाता है। अब ये जो एप्रन है वो गर्म हो गया है तो उसमें माढ़ भी गर्म हो गया और उसकी वार्मथ और उसकी स्मेल, तो कितनी सारी गंध हो गई जिनसे ये वरांडा भरा हुआ था। लाइव चारकोल की smell, smell of hot lead और smell of warmth in the starch, starch की गंध, तो ये सारी गंध मिलकर पूरा वरांडा भर गया था। Ram Prasad who was always with the children in all their games, Ram Prasad जो कि हमेशा बच्चों के साथ रहता था, उनके सारे गेम्स में, उनके सारे खेलों में, ब्लू अप द फायर, उसने आग जला दी थी। As Captain John dropped a charm for Harriet, जब कैप्टन जॉन ने हैरियट के लिए एक चार्म डाला था, एक ताबीज़ डाला था, जादू किया था। द लेड मेल्टेड, सीसा पिघल गया, रेन वाइड और फैल गया, कढ़ाई में गर्मी से वो पिघल गया और फैल गया। And he caught it in the spoon, और जब वो पिघल के फैल गया तो कैप्टन जॉन ने उसको चम्मच से उठाया, and lifted it, lifted it उसको निकाला, उठाया, and dropped it again on the plate, और उसको प्लेट में डाल दिया। But curiously the pellet ran together, लेकिन बड़ी एक बात हुई कि वो जो छोटी छोटी गोलियां थी, पैलेट मीन्स गोलियां होती हैं, तो वो छोटी छोटी गोलियों में फैल गया था और वो गोलियां मिलकर एक हो गईं।
सिजलिंग अगेन और वो चमकती हुई and formed itself into a round ball और वो मिलकर एक गोल बॉल का आकार उनने ले लिया। गोल गेंद का आकार ले लिया। It is round ये तो गोल है सैड बोगी बोगी ने कहा लाइक अ मार्बल एक कंचे की तरह, ये तो एक कंचे की तरह गोल है। It is a world ये एक दुनिया है सैड विक्टोरिया विक्टोरिया ने कहा They did not understand her until Nan reminded them of the globe of the world on father's desk. अब उसने ये क्यों कहा इट इज़ अ वर्ल्ड ये दुनिया है? तो दे डिड नॉट अंडरस्टैंड ये उन लोगों की तब तक समझ में नहीं आया अनटिल नान रिमाइंडेड देम जब तक कि नान ने उनको याद नहीं दिलाया ऑफ द ग्लोब ग्लोब के बारे में ऑफ द वर्ल्ड दुनिया का ऑन फादर्स डेस्क पिताजी की मेज पे, पिताजी की मेज पे ग्लोब रखा हुआ था। उसकी याद दिलाई नान ने, तब सब बच्चों की समझ में आया कि विक्टोरिया ने ऐसा क्यों कहा कि ये तो दुनिया है। इट इज़ वर्ल्ड ये तो दुनिया है सैड हैरियट हैरियट ने कहा taking it in her hand अपने हाथ में उसको लेते हुए now that it had cooled क्योंकि अब ये ठंडा हो चुका था ऑन इट्स रफ सरफेस इसके जो सरफेस थे खुरदरे सरफेस ठंडे हो चुके थे। She laughed वो हंसी। She saw seas and lands वहाँ उसको समुद्र दिखाई दिए, उसको धरती दिखाई दी, ज़मीन दिखाई दी। I wonder what it means लेकिन मुझे आश्चर्य इस बात का हो रहा है कि इसका मतलब क्या है। क्योंकि कैप्टन जॉन ने तो जादू किया था और वो जादू से भविष्य बताने वाले थे। लेकिन अब उसका भविष्य क्या है, ये बात तो समझ में नहीं आई। जो उन्होंने टिन फॉइल या लेड डाला था पानी में, उसने तो गोल आकार ले लिया, एक बॉल का आकार ले लिया। तो हैरियट को ये समझ में नहीं आ रहा I wonder what it means इसका मतलब क्या है, अर्थात मेरा भविष्य क्या होगा, ये तो बात क्लियर ही नहीं हुई उसकी। ये यहाँ पर समाप्त होता है लेसन। मुझे उम्मीद है आपको क्लियर हो गया होगा, समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।